आजकल लोन्स बड़े ही आसानी से मिल जाते हैं, चाहे हमारी ज़रूरतें बहुत छोटी क्यों ना हो या फिर बड़ी ही क्यों ना हो। लेकिन क्या आप जानते हैं ऐसे दो तरह के debts यानी कि कर्ज होते हैं, गुड डेट और Bad debt. तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं इन डिटेल क्या होता है गुड डेट और क्या होता है Bad debt, ताकि आपको एक क्लैरिटी मिल जाए कि कौन से कर्ज से आपका फाइनेंशियल फ्यूचर सिक्योर होता है और कौन से कर्ज से आपका बैंक बैलेंस खाली हो जाता है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नमिता पांडे और आप सभी का एक और नए वीडियो में स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत इस चैनल को सब्सक्राइब करें। वैसे अक्सर कहा जाता है कि कर्ज लेना पाप है, क्योंकि कर्ज तो कर्ज होता है ना, उस कर्ज को हमें वापस देना है और साथ ही उस पर हमको बहुत हाई इंटरेस्ट भी भरना पड़ता है, तो कर्ज बहुत ही गंदा होता है। लेकिन अगर आप गौर करें, आजकल सब कोई लोन लेता है, चाहे वो एक छोटा हाउस होल्ड ही क्यों ना हो, चाहे वो बड़ा कंपनी क्यों ना हो, चाहे सरकार ही क्यों ना हो, हर कोई लोन्स लेते ही हैं। पर लेकिन आपको ये एनालाइज करना होगा, जब भी आप किसी तरह का लोन ले रहे हैं, क्या वो कर्ज, क्या वो लोन आपके लिए अच्छा है या फिर बुरा है। तो चलिए जानते हैं इन डिटेल। सबसे पहले शुरू करते हैं और जानते हैं कि अच्छा लोन यानी कि गुड डेट क्या होता है। तो good debts ऐसे होते हैं जहां पर आपको फ्यूचर में ये पैसे आपको debts पे करेंगे। तो इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल है स्टूडेंट लोन का। या ये कैसे होगा? ये ऐसे होगा कि मान लेते हैं आज आपने एक स्टूडेंट लोन लिया है, एजुकेशन लोन लिया है, ताकि आप आगे चलकर अच्छी पढ़ाई कर सकें, ताकि आप अपने हायर एजुकेशन कंप्लीट कर सकें। ये एक गुड डेट इसीलिए है क्योंकि ये आगे चलकर आपको एक एसेट बनाता है, आप एक खुद के एसेट बन सकते हैं और वो हो सकता है थ्रू एजुकेशन। जब आज आप एक अच्छी पढ़ाई लिखाई करेंगे तभी जाके आपको आगे एक अच्छी नौकरी मिलेगी और आप अच्छे से कमा सकते हैं। तो ये एग्जाम्पल हो सकता है गुड डेट का, जहां पर आप ऐसी जगह पैसे लगा रहे हैं जो आगे चलकर इसकी जो वैल्यू है वो बढ़ेगी और घटेगी नहीं। तो गुड डेट में हमेशा जब भी आप पैसे लगाते हैं उसकी वैल्यू या फिर एसेट वो बढ़ता ही जाता है, it is an appreciating asset. दूसरा एग्जाम्पल है मॉर्टगेज का, यानी कि घर। जब भी आज आप होम लोन लेते हैं तो आप ऐसे जगह पैसे लगा रहे हैं जो आगे चल के जिसकी वैल्यू बढ़ेगी। तो घर एक ऐसा चीज़ है जहाँ पे हर कोई इन्वेस्ट करना चाहता है और I am sure and आप सब आपको पता होगा कि इन फ्यूचर भी ये जो रियल एस्टेट का जो इंडस्ट्री है वो बढ़ता ही चला जाएगा। और कोविड के बाद भी आपने ये नोटिस किया होगा कि रियल एस्टेट जो ऐसा इंडस्ट्री था जिसको उतना ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ था और उसके बाद कोविड के बाद वो बहुत जल्दी रिकवर हो भी गए थे। तो रियल एस्टेट इंडस्ट्री में जब आप इन्वेस्ट करते हैं, अगर आप अपने खुद के घर पे इन्वेस्ट करते हैं तो it is again an appreciating asset, आगे चलकर इसकी वैल्यू बढ़ेगी। इसी के साथ तीसरा एग्जाम्पल हो सकता है होम इक्विटी लोन। तो जब भी आप होम इक्विटी लोन लेते हैं तो इस, ये गुड डेट का एग्जाम्पल इसीलिए है क्योंकि यहाँ पे बहुत कम इंटरेस्ट रेट आपको पे करना पड़ता है और साथ ही आप एक एसेट में इन्वेस्ट कर रहे हैं।
और चौथा एग्जाम्पल हो सकता है स्मॉल business लोन्स। तो आज अगर आप एक business शुरू करने का सोच रहे हैं और आपके पास फंड रेज करने के उतने पैसे नहीं हैं, उतने, उतना कैपिटल नहीं है आपके पास, पैसे नहीं हैं, तो ऐसे में आप क्या करते हैं, ऐसे में आप business लोन के लिए ऑप्ट करते हैं। तो ये भी एक गुड डेट का एग्जाम्पल हो सकता है, जहाँ पर आज आप एक ऐसा एंटिटी बना रहे हैं, आप ऐसा ऑर्गेनाइजेशन बना रहे हैं जो आगे चलकर बढ़ेगा। आपको अपने विजन पे अगर बिलीव है तो आगे चलकर ये बढ़ेगा और ये रेवेन्यू ही जनरेट करेगा। तो ये भी एक एग्जाम्पल है ऑफ गुड डेट। अब बात कर लेते हैं bad debt की, यानी कि बुरा कर्ज क्या हो सकता है आपके लिए, बुरा लोन क्या हो सकता है आपके लिए। तो अगर हम bad debt की डेफिनेशन को देखें तो ये एकदम कंप्लीट ऑपोजिट है when compare to good debt. Good debt जहां आपका फाइनेंशियल फ्यूचर सिक्योर करता है, गुड डेट में आप आज इन्वेस्ट कर रहे हैं ताकि आपका फाइनेंशियल फ्यूचर सिक्योर रहे और वो आपको आगे चलकर पैसे जनरेट करके दे। Bad debt ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Bad debt में आप इंस्टेड क्या कर रहे हैं, आप यहाँ पर bad debt में आप फ्यूचर से पैसे उधार में ले रहे हैं ताकि आप आज जी सको। बहुत सारे आज ऐसे लोग हैं जो ये बिलीव करते हैं कि लाइफ बहुत छोटी है और उन्हें आज ही जीना है। तो ऐसे में bad debt एक एग्जाम्पल है जो वो लेते हैं। और bad debt में ये होता है कि जहाँ भी आप स्पेंड कर रहे हैं आज, वो आगे चलकर उसका जो वैल्यू है वो गिरेगा, यानी कि आप डेप्रिशिएटिंग एसेट में इन्वेस्ट कर रहे हैं और साथ ही आपको कोई भी किसी भी तरह का लॉन्ग टर्म इनकम ये नहीं देता। जैसे कि हमने देखा गुड डेट में आप घर पे अगर इन्वेस्ट करते हैं, आगे चलकर घर आपको पैसे देगा, यानी कि आप एक रेंट के रूप में एक रेगुलर इनकम भी पा सकते हैं, चांसेस हैं। Bad debt में आप इंस्टेंट डेप्रिशिएटिंग एसेट में इन्वेस्ट कर रहे हैं जिसकी वैल्यू कभी नहीं बढ़ेगी, और साथ ही bad debt में आपको हायर इंटरेस्ट रेट भी भरना पड़ता है। अब बात कर लेते हैं कौन से ऐसे एग्जाम्पल्स हैं ऑफ bad debt. अगर आपने लिया है तो आप मेक श्योर करें कि आप दोबारा ऐसी, ऐसा कोई bad debt ना लें। सबसे पहला एग्जाम्पल हो सकता है पे डे लोन। अभी पे डे लोन क्या होता है? बेसिकली पे डे लोन ऐसे होता है कि जहाँ पे आप, बहुत सारे ऐसे ऑनलाइन हैं, स्टोर्स भी हैं जहाँ पे आप जाकर अप्लाई कर सकते हैं लोन के लिए और आपको इंस्टेंट लोन मिल सकता है। यहाँ पर आपको इंस्टेंट लोन जब मैं बोल रही हूँ तो कम से कम आपको 15 मिनट्स में ये लोन मिल जाता है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पे डे लोन्स के लिए अप्लाई करते हैं, पर ये एक बहुत ही गंदा लोन है जो आप लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप लोन तो लेते ही हैं और साथ ही यहाँ पे हाई इंटरेस्ट रेट भी आपको पे करना पड़ता है। तो ये बैड लोन है जहाँ पर आप लोन ले रहे हैं, कर्ज ले रहे हैं ताकि आज आप जी सकें। ये बिल्कुल भी मत कीजिए आप। दूसरा एग्जाम्पल है ऑटो लोन्स, यानी कि कार लोन्स। तो आप सोच रहे होंगे कि कार ख-, कार खरीदना तो नेसेसिटी बन गई है, कार में तो ट्रैवल करना है, ये वो, आपको बहुत सारे रीजंस मिल सकते हैं कि क्यों आपको कार लेना चाहिए। क्या आपने कभी सोचा है कि सच में आपको कार चाहिए या नहीं? क्योंकि कार एक ऐसा एसेट है जो एक डेप्रिशिएटिंग एसेट है, यानी कि जब भी आप कार खरीदते हैं, एज सून एज जब वो आपके नाम पे हो जाता है, जैसे ही उसका जो वैल्यू है वो 30% से गिर जाता है। तो जब भी आप ऑटो लोन्स लेते हैं तो यानी कि आप ऐसे जगह पैसे लगा रहे हैं, ऐसे जगह, ऐसे एसेट के लिए पैसे ले रहे हैं जो आगे चलकर जिसकी वैल्यू जो है वो गिर जाएगी और आपको इन रिटर्न वो कुछ भी नहीं देगी। अगला एग्जाम्पल है क्लोथ्स एंड consumables, यानी कि आज हम जीते हैं, आज हमको दे, हम देखते हैं कि हमको पार्टी में जाना है, मॉल्स में बहुत अच्छे अच्छे कपड़े मिल रहे हैं, पर कपड़ों में इन्वेस्ट करना, वो भी बेफिजूल खर्च करना एक बैड लोन हो सकता है, ये बैड डेट हो सकता है। क्योंकि आज में भी आप सोचते होंगे कि मेरे पास क्रेडिट कार्ड है, पैसे निकाल देती हूँ और ये कपड़े ले लेती हूँ ताकि मैं अच्छे अच्छे पार्टीज़ में जा सकूँ। ऐसे बहुत सारे लोग करते हैं, पर ये भी एक बैड डेट है। और इसी के साथ आखिरी एग्जाम्पल हो सकता है क्रेडिट कार्ड खुद। अब क्रेडिट कार्ड आप ही सोचिए, आपको इन रिटर्न वो कुछ भी नहीं देता है एक्सेप्ट the fact कि वो आपके सिबिल स्कोर को थोड़ा बहुत इंप्रूव करता है। पर इसके सिबिल स्कोर को देखें तो आप बहुत सारे ज़रिए से अपना सिबिल स्कोर इंप्रूव कर सकते हैं। तो क्रेडिट कार्ड पर निर्भर ना होइए और ऐसे बैड लोन से दूर ही रहिए। अब सवाल आता है कि कैसे, अगर आपके पास बैड लोन्स हैं, bad debts में आप हैं, तो इससे कैसे छुटकारा पाया जाए, कैसे एक डेट ट्रैप में आते आते आप बच सकते हैं। ऐसे में आप सबसे पहला सोल्यूशन मैं आपको ये दूंगी कि आप कोई भी डेट स्ट्रैटेजी अपनाएं, पे ऑफ स्ट्रैटेजी अपनाएं। वो कैसे हो सकता है? एक मेथड ये हो सकता है कि आप डेट स्नोबॉल का मेथड अपनाइए। ये एक स्ट्रैटेजी है जहां पर आप पहले छोटे-छोटे सारे जो इंटरेस्ट हैं उसे पे ऑफ कर देते हैं। दूसरा मेथड ये है कि आप डेट अवलांच करके एक मेथड है वो अपना सकते हैं। यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, आप बड़े-बड़े लोन्स जो हैं, बड़े-बड़े ई एम आईज या इंटरेस्ट रेट हैं उसे पहले पूरा कर देते हैं, उसे पहले हटा देते हैं ताकि आप छोटे-छोटे इंटरेस्ट रेट पर फोकस कर सकें। पहला डेट स्नोबॉल, यानी कि स्नोबॉल मतलब छोटे-छोटे होते हैं, तो आप छोटे-छोटे लोन्स को पहले चुकता कीजिए। या फिर सेकंड ऑप्शन है अवलांच, यानी कि बड़े-बड़े लोन्स जो है इंटरेस्ट रेट है वो उसे पहले पूरा कीजिए और फिर छोटे लोन को पूरा कीजिए। सेकेंड ऑप्शन ये है, पहला ऑप्शन है आप डेट पे ऑफ का स्ट्रैटेजी अपनाइए। सेकंड ये है कि आप डेट कंसोलिडेशन लोन ले सकते हैं। अब ये क्या होता है, तो यहाँ पर आप एक डेट कंसोलिडेशन लोन लेते हैं ताकि आप बाकी के छोटे-छोटे जो लोन्स हैं उसे एक बार में ही क्लियर कर दें। अगर आज आपके पास होम लोन है, कार लोन है, पर्सनल लोन है, जितने भी लोन्स हैं, आप इतने सारे ई एम आईज भरने के साथ, इतने सारे इंटरेस्ट रेट पे करने के साथ आप इन सबको एक साथ ही क्लोज कर सकते हैं जब आप डेट कंसोलिडेशन लोन लेते हैं। तो ये एक, एक ही लोन है ताकि आप सारे बाकी के छोटे-छोटे लोन्स क्लोज कर दें एक ही साथ, और अल्टीमेटली आपको सिर्फ और सिर्फ एक इंटरेस्ट रेट पे करना होगा और बहुत सारे इंटरेस्ट रेट की चिंता आपको नहीं करनी है। तीसरा ये कि आप अपने बैंक को एक नोटिफिकेशन दे सकते हैं, यानी कि आप अपने बैंक को ये बोल सकते हैं कि भाई अगले मह-, मतलब हर महीने एक पर्टिकुलर डेट में आप मेरा जो इंटरेस्ट रेट है वो पे कर दें। यानी कि यहाँ पे आप ऑटोमेट पेमेंट कर रहे हैं, डेट पेमेंट कर रहे हैं। जब आप अपने बैंक को इंस्ट्रक्शन दे देते हैं तो हर महीने एक पर्टिकुलर डेट पे आप अपना इंटरेस्ट रेट जो है वो भरते जा रहे हैं और ऐसे धीरे धीरे करके आप डेट फ्री होते जा रहे हैं। तो इस पूरे वीडियो में उम्मीद करती हूँ कि आपको एक पिक्चर मिल गया होगा, एक क्लैरिटी मिल गई होगी कि क्या आपके पास गुड लोन है या क्या आपके पास बैड लोन है, और अगर बैड लोन है आपके पास तो कैसे उसे आप जल्द से जल्द छुटकारा पा सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इन डिटेल जानना है किसी भी तरह के लोन्स के बारे में, जैसे कि business लोन्स के बारे में, स्टूडेंट लोन्स के बारे में, तो उसके लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं ffreedom app Play Store या App Store से।
जहां हम आपको इन डिटेल नॉलेज देते हैं इन सारे ही लोन्स के बारे में। तो जल्द से डाउनलोड कीजिए ffreedom app Play Store या App Store से। और अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है, अच्छी लगी है, तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा। Thank you for watching Freedom, get wise, break free.